मैं स्वागत करता हूँ आप लोग का एडी गुरुप में यानि के हमारे टॉपर्स का परिवार में आप सभी का स्वागत है तो जैसे आप लोग ने थम देल में देखा होगा कि फिक्की लाइफ टाइम एचिमेंट आवर्ड से सम्मानित क्या गया किस व्यक्तिकों किया गया शिदा-चिदा आपसे फिक्की स्थापना पूस्ट लेता है और पूस्ट है आपसे कि फिक्की के फॉल फायेगहा तो फुल फायेंगा अपका फैर्डेशन ऑफ इंडियंं चैपर कॉमेर्स इंडस्ट्री ठिक है यह स्टेबिस कब होऔा था तो यह बना था आपका 1927 में dances स्तापना होती है कि नंटेन सथाथ आपसे पोछता है कि वर्तमान समय पर जो फिक्rie के है उनका नाम क्या है कि तो इनका नाम क्या जूब्राकांत शुब्रा विद्यातियों शुब्राकांत पांडा शुब्राकांत पांडा वर्तमान समय पर इसके क्या है तो ये इसके अध्यक्ष है यानि कि आपका सुब्रकान पांडा और इसकी स्थापना जो की थी विद्यातियों किसके दौरा तो गंस्याम दास बिर्ला उन्नीसो सताइस में और नरुतम दास आता है उनके द्वरा इसके क्या की गेती इस्थापना की गेती ठीक है तो कौन थे आपके तो घंसयाम दास बिर्ला ठीक है ना घंसयाम दास विद्या चेटे क्या दे आपके बिल्ला ठीक है और को थे नरुतम दास जिन्नों की क्या करी थी इस्थापना करी थी तो विक्ती से यह सवाल हमारे बनत है üz SUN Kur एक है तो मुक्याले आपका नहीं दिल लिए के वर्तमान समय पर इसके चेयर परशन को नहीं तो शुबरकांत पांड़ा इसके वर्तमान समय पर चेयर परशन है अब जो यहाँ पर हम लोग पहुशे ते जिसके लिए वो चीज आप लोगों के लिए क्या इंपोर्टेने विद्यारती हो तो मेहतापूर जो आपके सामने के मुल दिये यह में यह है आपके राजेइंदर सिंग पावज ठीके अंडा फिक्कि के द्वारा जो में उसलाइब टेल अचीवमेंट और गया अभी लाइफ कि अचीन wife Achievement Awards से ते कौन सा आवोड आपका Awards 2022nymi 2022 से 222 से समानित किया गया समानित किया समानित किया अब समानित किया वह किसे किया गया तो यह दिया गया तो राजेंद्र सिंग पव़ार राजेंद्र सिंग पवार प्रफोस समानित की तलिए राजेंद्र सिंग पवार कि अढ़्यक्षाइब होसे कि आपके संस्थापक भी है कि कार्या करने के लिए इन्हें सब्सक्राइब्ल को इसी दर्व मत टाते हूँ ठीक है तो आप लोग यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो लाइक करेगा ठीक और आप लोगे लिए छोटा सा सवाल यहां पर जो कि exam point of view से important है आप बताएंगे विडियो इसके बाद हम लोग जाने वाले हैं अगले टॉपिक पर अगला टॉपिक जो रहेगा हमारा तो वो है आपका सन्या अभ्यास गरूर सकती सन्या अभ्यास का आयोजन अभी इंडोनेशिया के अंदर हुआ यानि कि भारत और इंडो हुआ है मलका स्ट्रेट किन दो देशों को अलग करता है या किन दो छेत्रों को अलग करता है उसका अंसर इसी वीडियो के comments box में आप देंगे और अगला टॉपिक आपको इसी तोरह से मिलेगा तो वो किस पर मिलेगा आपको गरूर सकती सेन्या अभ्यास पर हम लोग डिट देंगे बाद